वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप भी आई एप को भी आई नमबर से कैसे भेरिफाई करेंगे तो इस वीडियो को आप सुरू से लाश्ट तक देखते रहें तो देखिए आपको करना क्या है सबसे पहले तो अपने भी आई एपलिकेशन को इंस्टॉल कर लेना है और तो जैसा कि आप देख रहे हैं हमने उस नमबर को इंटर कर लिया इसके बाद करते हैं तो हमें इंतजार करना होता है कि ईप और यहां पे अप यह आप है वह फेरिफाई हो जाएगा और यहां पे हमारा जिमेल अईगी है वह भी या आ चुका है और जो हमारा यहाँ पे यहाँ पे जो हमारा OTP आने के बाद यह verify auto ले रहा है request new OTP तो थोड़ा सा इंतजार करना होगा इसके बाद हमारा उस नंबर से मेरा यह वी आई एप जो है लोग इन हो जाएगा इसके बाद हम इसमें जो भी कुछ भी features को देख सकते हैं वरी ही आसानी से तो आपका internet का speed जीस हिसाब से होगा उसी हिसाब से यह work करेगा तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे यह application verify हो चुका है और verify होने के बाद इस तरह से इस तरह का interface आपको दिखाई देगा और इस तरह का आपका VIAE app दिखेगा तो यही process है इसको verify करने का तो अगर यहाँ पे वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को like कर दीजेगा और चैनल को subscribe कर दीजेगा